काउंसलिंग स्टार्ट हो गई है भैया, और एनटीए क्या चाह रहा है ये सब करवा के, कुछ ना कुछ तो चाल है। कोई बहुत मास्टरमाइंड इंसान वहां पर बैठा हुआ है जो चीजों को बहुत क्लियरली और समझदारी से इन चीजों को कर रहा है। उन्हें पता है कि कैसे एक आंदोलन को, कैसे एक मोमेंट को तोड़ा जा सकता है, किसी चीज का मोमेंटम कैसे बिगाड़ा जा सकता है। तो बहुत ही ज्यादा चीज अच्छे से इन चीजों को मैनूवर किया जा रहा है। मैं आपको बताता हूं क्या हुआ है। इसके पहले बेटा एनटीए ने कल रात को एक प्रेस रिलीज किया और प्रेस रिलीज में एनटीए ने क्या बताया, इन्होंने बताया कि हमारे जो पांच सवाल थे, जैसे कल ही मैंने एक वीडियो बनाया, ऐसा लग रहा है वही वीडियो देख करके इन्होंने सारे सवालों के आंसर दिए हैं। और, और जो उस वीडियो का सबसे पहला क्वेश्चन था वो सबसे आखिरी में इन लोगों ने आंसर किया है, वो है नीट के पेपर लीक वाला। और एक जो गंदा पेरेंट होता है अपने बच्चों को डांट करके आंसर देता है, उसी तरह से इन्होंने आंसर दिया है कि हमने उस दिन बोल दिया था ना, छह मई को हमने बोल दिया था ना कि पेपर लीक नहीं हुआ, तो हम अभी भी बोल रहे हैं पेपर लीक नहीं हुआ। ये हमने बोल दिया कि नहीं हुआ तो नहीं हुआ, ये कोई स्टेटमेंट नहीं होता है। इसके अलावा भी इन्होंने बहुत सारी चीजों का आधा आधा तरह से एक्सप्लेन करने की कोशिश करी। एक क्वेश्चन था, एक क्वेश्चन था कि उस क्वेश्चन को बोनस क्यों दिया गया, तो इन्होंने बोला तेरह हजार लोगों ने बोल दिया था कि उसको बोनस दो, तो हमने बोनस दे दिया। तो इतने सारे लाखों लोग बोल रहे हैं रीनीट करो, तो रीनीट भी करो फिर आप, ये कौन सी बात होती है? तो बेटा जब यहां पर बहुत सारी चीजें हैं, मैं इसके अलावा इनकी और चालाकियां आप लोगों को बताता हूं कि जैसे फोर्टीन जून को रिजल्ट आने वाला था, ये डेट याद रखिएगा क्योंकि इस पूरे सेशन में ये डेट का बहुत काम है। तो फोर्टीन जून पर रिजल्ट आने वाला था, वो रिजल्ट को फोर्थ जून को शिफ्ट कर दिया गया। क्लियर है? हमने पूछा क्यों शिफ्ट कर दिया गया, तो कल रात के प्रेस रिलीज में बोला हम तेज हो गए। और हमने पूछा कि फिर बच्चों के मार्क्स ज्यादा क्यों आ रहे हैं, तो बोल रहे हैं बच्चे तेज हो गए। तो भैया ये क्या हो गया, सभी तेज हो गए और अब जब हम जजमेंट मांग रहे हैं तो अब जजमेंट स्लो हो रहा है। Okay very nice. फिर यहां पर देखा गया तो बेटा इन्होंने क्या करा कि पहले तो रिजल्ट को ज्यादा तेज इन्होंने रिलीज कर दिया, फोर्टीन जून को रिजल्ट होने वाला था। अब जब, अब जब, अब जब बच्चे इस चीज के खिलाफ प्रोटेस्ट कर रहे हैं, ये इस दिन क्या था, इलेक्शन का रिजल्ट था, तो इन्होंने सोचा बात दब जाएगी, कोई बात पता नहीं चलेगी। इसके अलावा इन्होंने क्या करा, जो प्रेस रिलीज हुआ तो प्रेस रिलीज के अंदर इन्होंने क्या करा, एक चीज और बताई कि भैया जो फाइनल इन्होंने मेरिट लिस्ट रिलीज करी तो उसमें मार्क्स नहीं दिखे। हर साल मार्क्स दिखाते थे, पिछले साल भी मार्क्स दिखाए थे, इस साल मार्क्स नहीं दिखाए। क्यों नहीं दिखाए भाई? क्योंकि वो 718, 719, 713 ये सब दिख जाता तो बच्चे बवाल करते। वो फिर बात चीज को पूरी तरह से छुपाने की इन लोगों ने कोशिश करी। फिर जब हमने बहुत बोला तो ट्विटर पे इन्होंने रिप्लाई करा, मतलब कुछ ना कुछ तो छुपा रहे हैं, कोई ना कोई वहां पर बैठा है जो स्ट्रेटेजिकली ये वाली सब चीजें कवर कर रहा है और बहुत गंदे एकदम छिछोरे वाले प्लान यहां पर बना बना करके बच्चों के साथ खिलवाड़ कर रहा है। ठीक है बेटा, इसके बाद यहां पर देखिए एक और यहां पर इनकी साजिश सामने आई है। इन लोगों ने क्या करा है कि फिफ्थ जून को काउंसलिंग स्टार्ट करवा दी। कौन से स्टेट की है? आसाम की है। और ये काउंसलिंग कौन सी वाली है बेटा? स्पेशल कोटा वाली काउंसलिंग। और इसमें बोला गया फोर्थ जून, मैंने आपको बोला था ना फोर्थ जून याद रख, सॉरी फोर्टीन जून याद रखिएगा। फोर्टीन जून इन्होंने फाइनल डेट बताई है जिस पर रिजल्ट आने वाला था, वो डेट के पहले सबमिट कर देना, अदरवाइज आपकी काउंसलिंग में जो भी एप्लीकेशन है वो एक्सेप्ट नहीं होगी।
क्लियर है? मतलब और ये स्पेशल कोटा की है। आप सोचेंगे ओबीसी की नहीं है, एससी एसटी की नहीं है, जनरल की नहीं है, ये तो हमारी काउंसलिंग है ही नहीं, हमारे स्टेट की नहीं है, हो जाने देते हैं। पर बेटा ये चीज ना धीरे से, ये, ये, ये मत समझिए ये क्यों शुरुआत की गई, क्योंकि इस पे कोई ध्यान नहीं देगा। अगर ये हो गई तो बोलेंगे उतने स्टूडेंट ने काउंसलिंग कर ली, फिर दूसरी जगह भी करवा देंगे, और दूसरी जगह इनफैक्ट हो रही है। आप देखेंगे अगर यहां पर तो नागालैंड में भी इन लोगों ने काउंसलिंग शुरू करवा दी है, ये यही काउंसलिंग नागालैंड में भी शुरू करवा दी है। अच्छा, आप अगर सोच रहे होंगे कि हर साल इसी समय पर होती है, नहीं, लास्ट ईयर आप देखेंगे तो ये काउंसलिंग 6 जुलाई को स्टार्ट हुई थी, 13 जून को रिजल्ट आया था, 6 जुलाई को स्टार्ट हुई थी, मतलब अगले महीने स्टार्ट हुई थी। इन्होंने रिजल्ट आने के 3 दिन में काउंसलिंग क्यों स्टार्ट कर दी? काउंसलिंग भी फास्ट हो गई है। अच्छा, इसके बाद अगर अपन यहां देखेंगे तो क्या ये सिर्फ यही है? इन्होंने कल सबसे पहले बेटा, अ, कल सबसे पहले असम में स्पेशल कोटा शुरू करा, फिर नागालैंड की काउंसलिंग, नागालैंड के बोर्ड ने काउंसलिंग की डेट रिलीज कर दी, जो कि 6 जून से शुरू होकर 15 जून तक जाने वाली है। अब 15 जून के पहले अगर एप्लीकेशन सबमिट नहीं करी तो किसी भी बच्चे को काउंसलिंग में पार्ट नहीं लेने दिया जाएगा। यह फिर से दूसरा स्टेट आ गया है। तो बेटा ये इस तरह से, इस तरह से जहां पर शायद नीट के बच्चे कम हैं या इन्हें लगता है कि जहां पर ये सेफ है, वहां पर काउंसलिंग बार-बार स्टार्ट करवा दे रहे हैं, और धीरे-धीरे करके ये मेजर स्टेट्स में आ जाएंगे जहां पर नीट के बच्चे बहुत ज्यादा हैं, और फिर इस जगह पर ये आ जाएंगे कि भैया एनएमसी की ऑल इंडिया वाली काउंसलिंग भी हम शुरू कर देते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। आप समझिए बेटा, ये पूरी की पूरी साजिश है, इन्होंने शुरू से हमारे साथ खेल खेलना चाहा है। और ये एग्जाम, ये काउंसलिंग जिसकी बात अभी हम कर रहे हैं, ये लास्ट ईयर 13 जून को रिजल्ट आया था और ये काउंसलिंग लगभग 18 अगस्त तक गई थी, मतलब जुलाई में तो शुरू हुई होगी। तो बेटा ये का-, ये काउंसलिंग भी लास्ट ईयर 18 अगस्त में इसका स्पॉट राउंड हुआ था। तो भैया लास्ट ईयर जुलाई में स्टार्ट हुई थी, मतलब लास्ट ईयर ये काउंसलिंग बहुत डिले हुई थी, लेकिन इस साल ये सब कुछ तेज क्यों कर रहे हैं? कुछ तो छुपाना चाह रहे हैं ना। अगर ये आपका सपोर्ट करते तो ये बोलते हैं ना कि अच्छा एक काम करो, तुम देख लो, हम, हम थोड़ा सा काउंसलिंग में वैसे भी टाइम लेते हैं, हम धीरे धीरे काउंसलिंग कर लेंगे, नो इशू। पर ये सपोर्ट नहीं कर रहे हैं बेटा, हम सबको जागना होगा। We should not let let this happen, let them dominate. हमें ये सारी चीजों के खिलाफ खड़े होना होगा। इसके लिए क्या करना होगा, अपने अपने रिस्पेक्टिव स्टेट, अगर आप इस स्टेट से मेरा वीडियो देख रहे हैं तो बच्चा प्लीज अप्लाई फॉर स्टे, अगर आपके पास पॉसिबल मीन्स है तो हम हमारे तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं, आप भी अप्लाई करिए इस तरफ स्टे के लिए। ओके, इसके अलावा नीचे दिया एक फॉर्म है, उसके लिए भी आप फॉर्म को फिल करिए ताकि हम ये वाली चीज को सुप्रीम कोर्ट में दिखा सकें कि ज्यादा से ज्यादा लोग इस चीज के अगेंस्ट खड़े हैं। हमने राइट टू इंफॉर्मेशन फाइल कर दिया है और बहुत सारे इवेंट्स चल रहे हैं बेटा, बस प्लीज बी विजिलेंट, आप इन चीजों का सपोर्ट ना करिए। Okay, all the very best बच्चा, we will win this fight definitely. Okay, please support this video. अच्छा लगा हो तो कमेंट जरूर करिएगा, सपोर्ट दिखाइएगा। आप अगर स्टेट से हैं तो कमेंट करके बताइए क्या आपके वहां कुछ एक्शन हो रहे हैं। थैंक यू सो मच बच्चा, थैंक यू सो मच।